Everyone, welcome back to my YouTube channel Dev vlog में आप सभी लोगों को फिर से एक बार स्वागत है। आशा करते हैं कि आप लोग जहां भी होंगे बहुत अच्छे होंगे। और चलिए आज एक नई वीडियो के साथ शुरुआत करते हैं और आप लोगों को बताते हैं कि ZOOMLION का जो 160 टन क्रेन है उसका काउंटरवेट किस तरह से लगाया जाता है और क्या उसमें सावधानी बरतनी चाहिए, किस चीज़ को ध्यान देना चाहिए और कैसे उसको काउंटरवेट को अच्छी तरह से उस पर सेट किया जाए और उसके बाद से आप ऑपरेट करेंगे। तो आप लोग पूरा वीडियो को ज़रूर देखें ताकि आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ जाए कि किस तरह से काउंटरवेट आप सेट किया जाता है और लगाया जाता है। तो मैं आज आप लोगों को उसके बारे में बताने वाला हूं और आप लोग पूरा वीडियो को देखें ताकि आप लोगों को समझ में आ जाए और ऑपरेटिंग करने में आप लोगों को परेशानी ना हो। कभी भी काउंटरवेट लगाना हो या उतारना हो तो आप लोगों को परेशानी ना हो। कुछ ऐसे मैं बातें आप लोगों को बताने वाला हूँ, शेयर करने वाला हूँ और आप लोग मेरे वीडियो में बने रहें ताकि आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ जाए। और जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो सब्सक्राइब कर लें, लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें। और चलिए फिर चलते हैं वीडियो की ओर और, आप लोगों को बताते हैं कि किस तरह का इसमें परेशानी आती है लगाने में और किस तरह का आ, किन बातों को ध्यान देना चाहिए, मैं उसके बारे में आज बताने वाला हूँ। तो चलिए चलते हैं वीडियो की ओर। तब और ये सामने देखिए, ये मोबाइल क्रेन है और ये एटी क्रेन है जिसको फुल में अल्ट्रेन क्रेन बोला जाता है। और ये जो मॉडल है ये ZAT1600H जो कि ये मॉडल नंबर है और कंपनी ZOOMLION का है। तो याद रखिएगा ZAT1600H यानी कि 160 टन का ये क्रेन है, जो कि ये 80 क्रेन अल्ट्रेन क्रेन जो है 160 टन का क्रेन है। तो अब आइए सबसे पहले देखिए इसको क्या करना है, आउटरिगर लगा के उसके बाद से आप इसको जो आपका बेसिक बूम है इसको आप खड़ा कीजिए, पहले स्टैंड कीजिए। स्टैंड करने के बाद आपको सबसे पहले तो ध्यान देना होगा क्योंकि आप काउंटरवेट लगाने जा रहे हैं तो काउंटरवेट लगाने से पहले आपको जहाँ पे वर्क करना है, जहाँ पे आप काम करेंगे तो वहाँ का जो ग्राउंड लेवल है वो आपको देखना पड़ेगा सही है या नहीं है, क्योंकि आपका जो काउंटरवेट रहेगा इस क्रेन का काउंटरवेट टोटल जो है अभी 59 है, 59 टन होता है इस क्रेन का 160 टन का काउंटरवेट। लेकिन 59 के जगह पे ये क्या किया गया है इसको कि ये जो है अभी 50 टन का ही काउंटरवेट दिया गया है, जिसमें से इस सारा काउंटरवेट, चलिए अभी आपको हम आगे बताते हैं कि कितना कितना टन का है।
जो ये काउंटरवेट है इसको छः भाग में डिवाइड किया गया है, यानी कि छः पीस इसको बनाया गया है, जिसमें से जो चार पीस है, चार पीस आपका नौ नौ टन का है, जो कि छत्तीस टन का है, थर्टी सिक्स टन, और सेवन सेवन टन का दो साइड में जो हम हैंगिंग करते हैं काउंटरवेट लगाने के बाद में साइड में जो लगाते हैं हैंगिंग करते हैं वो सात सात टन का है। तो ये छः वो मिला के सिक्स काउंटरवेट जो डिवाइड किया गया है, छः वो मिला के फिफ्टी टन का काउंटरवेट हमारा इसमें होता है, यानी कि फिफ्टी नाइन होता है, लेकिन फिफ्टी टन ही इसमें दिया गया है, जो कि फिफ्टी टन काउंटरवेट आप इसमें ऐड कर सकते हो। तो चलिए अभी हम आपको थर्टी सिक्स टन यानी कि छत्तीस टन काउंटरवेट लगा के बताते हैं। और आपको सबसे पहले इस बात का ध्यान देना चाहिए, कहीं भी आप काम करते समय आपका प्लेस सही होना चाहिए, क्योंकि जब आप छत्तीस टन काउंटरवेट डालेंगे उसके बाद से अगर ग्राउंड लेवल सही ना हो तो दिक्कत आएगी, क्रेन पलटने का भी डर रहेगा, क्लैप्स होने का डर रहेगा, आप काम करते समय आपको हमेशा हिचक लगा हुआ रहेगा। तो ये सब चीज़ ना करें, बिल्कुल आप सबसे पहले सर्टिफाइड हो लें कि जो आपका ग्राउंड लेवल है, आपका ज़मीन जो है जहाँ पे आप क्रेन लगा रहे हैं वो सही है या नहीं है, बिल्कुल लेवल है या नहीं है, नीचे कोई पाइपलाइन तो नहीं है, नीचे कोई इस तरह का जो लूज मिट्टी तो नहीं है। तो ये सब चीज़ का आपको ध्यान देना पड़ेगा, नहीं तो फिर वो सब खतरे की निशानी है। तो ये चीज़ पहले आप देख लें, परख लें, उसके बाद फिर वहाँ पे आप क्रेन लगाएं। तो चलिए आगे चलते हैं। देखिए क्रेन अब क्या है, काउंटरवेट हमारा जो लगेगा, तो काउंटरवेट लगाने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इस तरह से आप क्रेन को खड़ा कर लेंगे। उसके बाद स्टैंड करने के बाद में आपको जितना भी ज़रूरत है, आप चाहेंगे तो थोड़ा ही बूम निकाल सकते हैं, या तो दो, दो भी निकाल सकते हैं। ज़्यादातर ये नौ दस का रेडियस में आराम से उठ जाएगा आपको, क्योंकि सत्रह अठारह टन का बिल्कुल जीरो, जीरो काउंटरवेट पे आप उठा सकते हैं। जीरो काउंटरवेट पे भी इसका Capacity अच्छा रहता है, लेकिन ज़्यादा लेंथ आपका नहीं होना चाहिए, ठीक है, ज़्यादा लेंथ आपका नहीं होना चाहिए। आप बेसिक बूम पे भी काउंटरवेट लगा सकते हैं, अगर सामने होगा आपका छः सात का रेडियस पे भी आप काउंटरवेट लगा सकते हैं, क्योंकि एक काउंटरवेट का वेट नौ टन है, नौ टन है तो आप आराम से बेसिक बूम पे अगर ना भी निकालें तब भी आप लगा सकते हैं। उसके बाद से सेकंड क्या है, आप हाफ बूम भी निकाल सकते हैं, सत्रह अठारह या उन्नीस के उन्नीस का भी अगर आपका हो बूम लेंथ तो भी आप लगा सकते हैं। ज़्यादा दूर है तो फिर आप इक्कीस बाईस निकाल लें, तो उससे भी आप आसानी से लगा सकते हैं। इसका जीरो बिल्कुल काउंटरवेट आपका लगा हुआ रहेगा, फिर भी आप आसानी से नौ टन आप उठा सकते हैं और काउंटरवेट लगा सकते हैं। तो चलिए अभी आपको यहाँ से आपको लगा के दिखाते हैं कि किस तरह से काउंटरवेट लगाना चाहिए। काउंटरवेट लगाने से पहले आपको एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना चाहिए, कि जब आप फर्स्ट काउंटरवेट लगा रहे हैं ना, उसी में आपको ज़्यादा परेशानी होगी, क्योंकि जो फर्स्ट वाला काउंटरवेट होता है लगाने का, तो वो क्या होता है, बिल्कुल आप सामने अपना केबन के सामने लगाएंगे तो उसमें क्या होता है, अगर आपका सही रेडियस ना हो, अगर सही, सही से आप उसको ना रखेंगे तो आपका जो ऑपरेटिंग केबन होता है उसमें भी टच होने का डर रहता है, उसमें भी टच हो सकता है तो फिर डैमेज हो सकता है। उसके बाद क्या होता है, बिल्कुल फ्रंट पे जहाँ पे आप उसको असेंबल कर रहे हैं, यानी कि काउंटरवेट सब सेट कर रहे हैं, जहाँ पे लगा रहे हैं, तो वहाँ पे भी आपको क्या है कि वहाँ पे आपका इंजन होता है, इंजन का गार्ड होता है, वहाँ सलेंसर होता है, वहाँ पे बहुत सारा जो आपका है वहीं पे रहता है। तो उसमें क्या है, आपको बहुत सारा परेशानी होगा, अगर इधर उधर हो गया, घूम गया तो फिर वो टूटने का डर रहेगा। तो इस बातों को आप हमेशा से ध्यान में रखें कि जब भी आप काउंटरवेट लगाएं तो बिल्कुल कोई हड़बड़ी करने का ज़रूरत नहीं है, कोई भी जल्दीबाजी करने का ज़रूरत नहीं है। जितना धीरे आप कर सकते हैं उतना धीरे आप काउंटरवेट लगाइए। फर्स्ट बस एक जो देखिए ये जो है ना, ये सामने जो आपको दिख रहा है, बस एक लगाने में आपको परेशानी होगी, ठीक है, ओनली वन लगाने में आपको परेशानी होगी। उसके बाद से क्या है, जब आप एक रख देंगे वहाँ पे, जब स्टार्टिंग वाला जो काउंटरवेट है आपका, अगर उसको आप रख देंगे तो सेकंड फिर आपको दिक्कत नहीं होगा, थर्ड भी आपको दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि उसमें जो, जो फंसने का रहता है, जिसमें हम डालते हैं, बीच में होल रहता है, गैप रहता है, उस गैप पे जब हम उसको डालते हैं तो वो आसानी हो जाता है। एक बार उस गैप में चला गया तो आपको इधर उधर करने का ज़रूरत नहीं है, वो हिलता भी नहीं है। देखिए ये जो है, ये सबसे फर्स्ट वाला है, ऊपर में जो आपको दिखाई दे रहा है ये सबसे फर्स्ट वाला यही है। और देख लीजिए आप यहाँ पे वन टू थ्री फोर, ये पूरा फोर है अभी आपके पास में। तो एक पीस ये जो है, एक पीस अभी नौ टन का है ये, तो यहाँ पे छत्तीस टन आपका ये रखा हुआ है, छत्तीस टन का ये काउंटरवेट है। तो ये काउंटरवेट पूरा अभी आपको क्रेन के ऊपर रखना पड़ेगा और ये फर्स्ट है, इसी में आपको दिक्कत होती है ऊपर में रखने समय। जब एक बार ये आप रख देंगे, जो सबसे ऊपर में है वो सबसे नीचे हो जाएगा और जो सबसे नीचे है वो सबसे ऊपर में हो जाएगा, जो ये काउंटरवेट है। तो अभी सबसे फर्स्ट में हमको क्या करना पड़ेगा कि ये जो ऊपर वाला काउंटरवेट है ना, इसको हम ले जाएंगे और वहाँ पे ले जाके रखेंगे। इसको जब हम ले जाके वहाँ पे रखेंगे तो इसी समय ये काउंटरवेट जो है सामने, ये हमको ज़्यादा परेशान करता है वहाँ पे रखने समय, क्योंकि बिल्कुल थोड़ा सा उसमें गैप होता है जहाँ पे हमको फंसाना रहता है, जहाँ पे उसका रखने का जगह दिया हुआ होता है, तो उसको बिल्कुल देख के रखना पड़ता है। तो एक चीज़ का आप लोग हमेशा ध्यान दें कि जब भी काउंटरवेट उठाएं, फर्स्ट टाइम में जब उठाएं एक काउंटरवेट पहला, उसी में आपको थोड़ा परेशानी होगा, उसके बाद से नहीं होगा। उसके बाद से आपको किस बातों का ध्यान देना है, जब आप ये काउंटरवेट जब उठाएंगे ना, तो रखते समय आपको फर्स्ट बार एक चीज़ नोटिस कर लेना होगा कि आप ना कितना एंगल में है, और कितना रेडियस में आपका परफेक्ट वहाँ पे जा रहा है। तो आप अगर एंगल ना भी देखें कितना एंगल में है तो आप रेडियस देख सकते हैं कि कितना रेडियस में है, कितना रेडियस में हम वहाँ पे रख रहे हैं। तो सेकेंड बार से क्या होगा कि आपको जब दूसरा वाला उठाएंगे ना तो किसी से पूछने का भी ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा इशारा का भी ज़रूरत नहीं है। तो आप आसानी से उसी रेडियस में बिल्कुल जितना का भी रेडियस आपका हो, ठीक है, यानी कि 4.8 हो या 4.7 हो या तो 5 हो, ज़्यादातर 4.7 और 8 पे ही लगता है। तो रेडियस आपका जब आप सामने लाएंगे तो, तो 4.8 या 7 पे, 7 पे ही लगता है, ठीक है। तो बिल्कुल उस तरह का आप एक बार उठा लेंगे तो दूसरा बार जितना बार लाएंगे ना उतना रेडियस में आप लेके चले हैं और वहाँ आसानी से धीरे धीरे आप वहाँ पे रख सकते हैं, ठीक है। तो कभी भी यहाँ पे आप इस चीज़ को याद रखिएगा, काउंटर वेट लगाने समय आप टैगलाइन हमेशा बोलिएगा दोनों तरफ से रस्सी बांध के रखने के लिए, ताकि इधर उधर हिले ना और आसानी हो। तो यहाँ पे तो अभी देख लीजिए रस्सी हाथ में रखा गया है और उसको बांध के फिर उस तरह से आप आराम से टैगलाइन अगर नीचे की रहेगा, रिगर पकड़े हुए रहेंगे तो आपको आसानी होगा लगाने में। इस तरह का आप बांध के रखें ताकि इधर उधर अगर जा रहा है आपका, हिल रहा है ज़्यादा काउंटरवेट, तो उससे कंट्रोल हो जाएगा आपका और आसानी से आप रख सकते हैं। तो चलिए इसी तरह से आपको बिल्कुल आसानी से धीरे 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 इस तरह से धीरे धीरे आपको उठाना है। इस तरह से धीरे से उठा के उसके बाद से आपको फिर से अपने क्रेन के पास में रेडियस बनाते हुए ले जाके और आपको रखना पड़ेगा। तो बिल्कुल हड़बड़ी करने का कुछ ज़रूरत नहीं है, जितना आसानी से हो सके, जितना आराम से हो सके उतने आराम से आप काउंटरवेट लगाएं, क्योंकि काउंटरवेट फंसने का भी डर रहता है। कभी जब आप हैंगिंग कर रहे हैं तो हैंगिंग वाला में, किनारे वाला में सिर्फ गैप रहता है, उसी गैप में आपको घुसाना रहेगा, तो उसमें प्रॉब्लम आती है। कभी काल अगर उल्टा लग जाने से ये फंस भी जाता है। तो इस चीज़ में सारा काउंटर वेट में आपका नंबर भी दिया हुआ आता है, तो कौन सा फर्स्ट है, कौन सा सेकंड है, कौन सा थर्ड है, ये चीज़ आप हमेशा याद रखिएगा। और दो काउंटर वेट या एक काउंटर वेट हमेशा क्रेन में लेके थोड़ा सा ट्रेवलिंग आप कर सकते हैं, यानी कि लगाने के लिए इधर से उधर शिफ्ट कर सकते हैं, पूरा काउंटर वेट उतारने का ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आप उतार के करते हैं तो वो ज़्यादा सेफ रहेगा आपके लिए। लेकिन इमरजेंसी में कभी अगर आपको इधर उधर क्रेन करना हो तो उसमें से आप जो भी काउंटर वेट है रख सकते हैं और 18 टन लेके आप इधर से उधर मूव कर सकते हैं। तो देखिए मूव करने के लिए सबसे पहले क्या है, दो ही काउंटर वेट आपको रखना पड़ेगा। एक जो ये जा रहा है आपका जो आप इस इसको रखने के लिए जो काउंटरवेट दे रहे हैं ये, और एक दूसरा जो कि आपका बीच से कट रहेगा। हमेशा आप याद रखिएगा दूसरा वाला में बीच से हमेशा कट रहेगा, ताकि वो जो आप बूम बेसिक बूम नीचे डाउन करेंगे तो उस तरह का उसका सिंबल बना हुआ होता है। आगे चलिए आपको दिखाएंगे, तो वो सिंबल बना हुआ होता है वो दूसरा, बस ये दो, बाकी अब पूरा खाली कर दें, उसके बाद से कहीं भी आप ले जा सकते हैं इसको। तो देखिए वहाँ पे जहाँ पे अभी आदमी है चढ़ा हुआ, तो देख लीजिए वहाँ पे सलेंसर भी है आपका, जो कुछ देर पहले आपको हमने बताया, तो वहाँ पे सलेंसर भी है। उसके बाद से देख लीजिए वहाँ पे हमारा जो एयर फिल्टर है वो भी है। उसके बाद से केबन का जो लुक दिया हुआ है वो भी है। तो इसको हमको इतना आसानी से वहाँ बिल्कुल धीरे से ही रखना पड़ेगा, नहीं तो अगर ज़्यादा हिलेगा और अगर आप ज़्यादा हिलाएंगे तो ज़रा सा भी टच होगा तो इधर से उधर टूट सकता है आपका। ऊपर से देख लीजिए वहाँ इंजन का जो कैबिनेट है वो भी वहीं पे पड़ा हुआ है। और देख लीजिए आप सामने कितना गैप है, इसमें ज़्यादा गैप नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार इंच का गैप होगा, आपको उतना ही में रखना होगा। लेकिन वहाँ रखने के लिए दिया हुआ है, बनाया गया है, एक गोल सा है, आप देख लीजिए वो गोल सा है, उसी के ऊपर में आपको रखना है। इसको रखने के बाद में फिर सारा काउंटरवेट इसके ऊपर से आपको फंसाते जाना है। जो आपका तीनों काउंटरवेट है इसी के ऊपर में पूरा काउंटरवेट आ जाएगा और आपको फंसाना पड़ेगा। तो चलिए आपको एक एक करके आपको बताते हैं। हमेशा याद रखिएगा, आपको हमेशा टैगलाइन यानी कि लगाना ही है, क्योंकि उसमें बहुत आसान होता है। आराम से देखिए इस तरह से एकदम धीरे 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 बिल्कुल आपको रखना पड़ेगा। और टैगलाइन रहने से बहुत आसान होता है, आपको ज़्यादा हिलेगा नहीं और उससे कंट्रोल हो जाता है। आराम से उसको नीचे खींच के रखने से सेंटर पे आके इधर उधर होगा तो वो थोड़ा हिलेगा भी तो उससे कंट्रोल हो सकता है। तो इस तरह का आप लोग बिल्कुल अच्छे तरह से ध्यान दें और इसको करें। इसी तरह से आप एक एक करके सारा का सारा आप काउंटरवेट को वहाँ पे आप रख सकते हैं। तो चलिए हमारा अभी दो रखा गया है और ये तीसरा है, तीसरा जा रहा है। तो तीसरा आपको ले चलते हैं और बताते हैं कि इसको किस तरह से फंसाया जाता है। देखिए बीच में जो गोल सा है ये गैप है ना, जो फर्स्ट टाइम रखे थे आपको, उसी में सारा हमको डालना होता है। और ये थर्ड फोर में उतना दिक्कत और परेशानी आप लोगों को नहीं आएगा, आप आसानी से इसको कर सकते हैं और डाल सकते हैं। तो सबसे पहले देख लीजिए बेल्ट लगाने के बाद सेंटर भी देखना आपको बहुत ज़रूरी होता है। बेल्ट उल्टा उल्टा लगा हुआ था जिसके कारण से ये मुड़ गया था, तो फिर से उसको सीधा किया गया। और देख लीजिए इस तरह से जब समझ में नहीं आया जाए आराम से देखिए इस तरह से, ताकि इधर उधर ना जाए, और सेंटर देख लें एक तरह से, और इसको आसानी से उठा के आप इस तरह से रख सकते हैं वहाँ पे। तो चलिए ले चलते हैं। ये थोड़ा सा टेढ़ा हो गया है जिसके कारण फिर से दोबारा रखना पड़ा इसको, अभी फिर से उठाना पड़ेगा इसको, देख लीजिए। तो थोड़ा सा भी बेल्ट इधर उधर अगर लगा हुआ होगा या ऊपर नीचे होगा तो बिल्कुल सही नहीं रहेगा और सही से बैठेगा भी नहीं। आप इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखिएगा कि वो सही से बैठेगा भी नहीं।
तो इस चीज़ आप हमेशा इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा कि कभी भी अगर आप काम करते हैं तो बिल्कुल दिमाग उसी जगह पे होना चाहिए, इधर उधर नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये सब बारीक काम है। और देख लीजिए दूसरा वाला भी उसमें रखाया और तीसरा इसी तरह से आपको एक के ऊपर एक में आपको इसी तरह से असेंबली करना पड़ेगा। तो देख लीजिए आसानी से बिल्कुल धीरे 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 आप अगर लेके इसको आइएगा तो, क्योंकि डर है ना, हमेशा डर लगा हुआ रहता है। अगर ज़रा सा भी इधर उधर आप कस कस से स्विंग कर दिए, तेज़ी से स्विंग कर दिए, तो आपका केबल में भी आके टकरा टकरा सकता है। आप देख लीजिए कि कितना का फासला है। तो इसीलिए कोई जल्दीबाजी ना करें, कोई ज़्यादा का फासला नहीं रहता है। अगर मूव भी कर गया, अगर घूम भी गया ना, तो सीधा आपका केबल में जो जहाँ पे आप बैठे हुए हैं बिल्कुल वहाँ पे आके टकरा जाएगा। तो इस चीज़ को आप हमेशा ध्यान दिए। देखिए ये जो है अभी बिल्कुल इसको सेंटर में ला के, और आप देख रहे होंगे गोल सा जो है उसी में, उसी के बीच में हमको डालना होता है, बिल्कुल उसी के बीच में आपको इसी तरह का सारा काउंटर बेड देख लीजिए अभी बिल्कुल सेंटर मिला के और इसी के बीच में आपको डालना पड़ेगा। तो ये अभी इतना जो देखना पड़ रहा है परेशानी पता क्यों है, क्योंकि आपको अगर रेडियस पता होगा ना, रेडियस और बूम एंगल दोनों अगर आप याद रखेंगे ना तो आसानी से बिल्कुल ये चला जाएगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा एकदम बिल्कुल। आप जब बूम एंगल और रेडियस एक बार जब फर्स्ट बार डालेंगे, सेकंड बार जब आप डालेंगे ना, फर्स्ट बार जब रखेंगे तो सेकंड बार में आपको वो चीज़ हमेशा याद कर लेना है आपको कि कितना में हम ला के डाले हैं। तो उसमें क्या है ना, बस एक दो पॉइंट इधर से उधर आपका हो सकता है, सिर्फ एक दो पॉइंट, तो उसमें आपको याद रहेगा तो आप आसानी से इस तरह से आप हमेशा काउंटरवेट को रख सकते हैं। तो वो चीज़ आप फर्स्ट टाइम जब डालेंगे तो आप हमेशा उसको याद कर लीजिएगा कि हम इतना रेडियस में और इतना बूम एंगल हमारा था जब हम यहाँ पे असेंबली किए हैं, इस काउंटरवेट को हम यहाँ पे लगाए हैं। तो जब दूसरा आप उठा के लाएंगे, तीसरा आप उठा के लाएंगे तो बिल्कुल आपको आसान हो जाएगा, आपको कोई दिक्कत ही नहीं होगा, आसानी से आप रख सकते हैं। तो देख लीजिए ये लास्ट अभी बचा हुआ है, ये काउंटरवेट लास्ट बचा हुआ है। अब इसको इसके ऊपर में रखेंगे और जो हैंगिंग वाला है वो अभी इसमें नहीं है, यानी कि अभी 36 टन जो है नौ नौ टन का यही अभी लगाना है हमको। तो अभी बिल्कुल इसको लगाने के बाद में उसके बाद से आपको रिमोट से बताते हैं कि किस तरह से उसको अटैच किया जाता है, यानी हैंगिंग किया जाता है। पूरा जो काउंटरवेट है उसको यानी कि उठाया किस तरह जाता है क्रेन से, जो कि अभी हम पीछे लगेगा हमारा क्रेन का काउंटरवेट जो पीछे लटकता है तो उसको कैसे लटकाया जाता है, तो उसके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा आगे। बिल्कुल आप लोग मेरे वीडियो में बने रहें ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए और जानकारी भी मिल जाएगा आपको अच्छी तरह से कि किस तरह से उसको लगाया जाता है। तो ये लास्ट पीस है, आप देख लीजिए लास्ट पीस है, इसको भी अभी उसी तरह का सेम पोजीशन पे ले जाके हमको रखना है, तभी वहाँ पे ये पूरा हो पाएगा। 36 टन जो है, 36 टन का काउंटर वेट तभी पूरा हो पाएगा। तो इसको भी अभी सेम पोजीशन पे ले जाके जिस तरह से आप फर्स्ट वाला रखे थे उसी तरह से सेकंड वाला भी है, फिर थर्ड वाला भी है, और ये फोर्थ वाला जो चौथा नंबर का है ये फोर वाला है। और फाइव और सिक्स जो किनारे हैंगिंग होता है वो यहाँ पे नहीं है, तो वो भी यहाँ पे देखिए जो गैप बीच में आपको दिखाई दे रहा है ना, ये दोनों तरफ से वहीं पे उसको लटकाया जाता है पूरे पे, तो वो लटक जाता है वहाँ पे। उस पर इस तरह बिल्कुल गोल सा है, वो घुसाने को उस पर नहीं होता है, उस पर सिर्फ इसी में ले जाके और इस तरह से उसको अटैच कर दिया जाता है, तो जाके वो 50 टन का पूरा काउंटर वेट हमारा कंप्लीट हो जाता है। अभी 36 टन का है। तो इस तरह से फिर से दोबारा, और देखिए यहाँ पे आपको बैक साइड में दिख रहा है ना, बिल्कुल इसी में अभी पूरा काउंटर वेट हमको लटकाना होगा। तो चलिए आगे आपको बताते हैं। इस तरह से अभी लास्ट पीस रख लेते हैं, उसके बाद से आपको बताते हैं। तो बिल्कुल आप लोग इसी तरह से आसानी से, चाहे कोई सा भी क्रेन हो, कोई ज़रूरी नहीं है छोटा हो या बड़ा हो, कोई सा भी क्रेन हो, आप इसी तरह से इस चीज़ को आप ध्यान में रखेंगे तो आपको लगाने में कभी दिक्कत नहीं होगा। और कभी भी आप लोग कोशिश करें कि जो काउंटर वेट है हमेशा सामने रखने का कोशिश करें, ज़्यादा दूर नहीं, नहीं तो उठाने में आप लोगों को दिक्कत होगी। इसी वजह से अगर उसका भी सॉल्यूशन है, जब अगर कभी ऐसा होता है कि आपका काउंटर वेट है एक दो सामने है और बाकी दूर है और कोई ऑप्शन नहीं है, कोई बाइकल नहीं है, कुछ भी नहीं है, नहीं उसको शिफ्ट कैसे करें, कोई चांस नहीं है, तो मैं एक बात आप लोगों को बताने वाला हूँ कि देखिए अगर कभी ऐसा आप लोग फंस जाएं तो उसमें एक काम आप लोग कर सकते हैं। मान लीजिए आपका क्रेन का Capacity नहीं बन रहा है, आपका क्रेन का रेडियस नहीं बन रहा है और हमको काउंटर वेट लगाना है और दो आप असेंबली कर दिए हैं, तो कैसे कीजिएगा, क्या कीजिएगा उसको। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक बात बताते हैं कि जब दो काउंटर वेट आप ऊपर रख देंगे ना, दो काउंटर वेट रख देंगे और आपका दो अगर पड़ा हुआ है दूर में है और रेडियस आपका नहीं बन रहा है, तो आप क्या कीजिए ना, सबसे पहले जो काउंटर वेट है ना, दो काउंटर वेट जो आप लगाए हैं उसको आप हैंगिंग कर लीजिए अपने क्रेन में। तो उससे क्या होगा, नौ दूना का अठारह टन आपका हो गया। तो वो जो अठारह टन है, अब अठारह टन से आप क्या होगा, जहाँ पे आप दस बारह का रेडियस में उठा सकते थे, अब वो अठारह टन आपका काउंटर वेट लग जाएगा ना, तो आप क्या होगा कि आप बाईस तेईस पच्चीस का रेडियस पे भी आप उठा सकते हैं। तो कभी भी अगर ऐसे दुविधा में आप लोग फंस जाएं तो क्या करें, एक काउंटर वेट भी अगर आपका लगा हुआ है तो उसको आप लोग क्रेन पे अटैच कर लें, हैंगिंग कर लें। उसके बाद जो दूर वाला काउंटर वेट है उस काउंटर वेट को उठा के ला के सामने कर लें। उसके बाद फिर से जो पीछे हैंगिंग किए हैं उसको खोल दीजिए उस काउंटर वेट को, और फिर से जो सामने रखे उसको असेंबली कर सकते हैं। तो इस तरह से आप लोग काउंटर वेट को असेंबली कर सकते हैं और लगा सकते हैं। तो कभी भी ऐसा होता है कि लोग फंस जाता है, अरे दो काउंटर वेट डालें और बाकी हमारा दूर है। अब क्या करें, कोई दूसरा क्रेन नहीं है, कोई फोरक्लिप नहीं है कि अब उठा के सामने लाएगा तो हम डालेंगे। तो कभी भी आप लोग इस तरह से अगर फंस जाएं तो ये चीज़ को आप लोग याद रखिएगा कि अगर एक दो काउंटरवेट आप लोग असेंबली कर दिए हैं तो उसको आप लोग अटैच कर लीजिए और अटैच करने के बाद में फिर से आप दोबारा क्या करें कि जो दूर है काउंटरवेट उसको उठा के सामने कर लीजिए और उसके बाद से फिर जो अटैच किए हैं उसको रख के और दोबारा उसको उठा के फिर से आप लोग अटैच कर सकते हैं। इस तरह से आप लोग Capacity जो है बढ़ा सकते हैं। तो ये चीज़ को आप लोग ध्यान दीजिएगा हमेशा। अब आगे चलिए आपको बताते हैं कि किस तरह से अब इसको बिल्कुल क्रेन के पीछे जो है हैंगिंग किया जाता है, यानी कि इसको लटकाया जाता है। तो सबसे पहले अब क्या करना पड़ेगा, आपको स्विंग करना पड़ेगा। तो आप जब नीचे हैं, ऊपर में हैं, तो इस तरह से आप बिल्कुल उसको बैक साइड में पीछे लेके आपको आना पड़ेगा इस तरह से स्विंग करते हुए। और स्विंग करते हुए आपको एक चीज़ का हमेशा याद रखना पड़ेगा कि आपका सिलेंडर नीचे डाउन नहीं होना चाहिए, वो बिल्कुल अप रहना चाहिए। जो दोनों सिलेंडर है जिस पे हम अपना काउंटरवेट लटकाएंगे तो वो नीचे रह, नहीं रहना चाहिए। अगर नीचे रहेगा तो टच कर जाएगा, स्विंग करते समय आपका काउंटरवेट में लग जाएगा। तो आप उसको हमेशा ऊपर की ओर रखें, बिल्कुल देख लीजिए इस तरह को ऊपर की ओर रखेंगे तो वो बिल्कुल आप सेंटर में इसको ले जा सकते हैं। इस तरह से सेंटर में आप पहले ले जाइए, उसके बाद से आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको रिमोट चालू करना पड़ेगा। तो चलिए आपको फंक्शन बताते हैं रिमोट का क्या है और किस तरह से अंदर ऑन किया जाता है। तो आप देख लीजिए, सबसे पहले ये हमारा रिमोट है, तो इसको इस तरह से घुमाएंगे ना, इस तरह से घुमाएंगे तो ये ओपन हो जाएगा। उसके बाद से ये नीचे हम इसको लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे, ऐसा प्रेस करके रखेंगे तो ये ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद हमको कोड डालना पड़ेगा जो वन टू थ्री और ये फोर। तो ये कोड डालने के बाद एल एम आई में देखिए यहाँ पे आपको शो कर जाएगा। उसके लिए आपको देखिए यहाँ पे जो बटन है इस स्विच को इस इधर करना पड़ेगा। इस तरह से जब आप कर देंगे उसके बाद से देखिए यहाँ पे सामने आपको दिख गया रिमोट का चिन्ह दिख गया है आपको एल एम आई में। उसके बाद से आपको क्या करना पड़ेगा, देखिए अभी चेक करना पड़ेगा। अब ये ऑन हो चुका है तो ये दोनों से स्विंग होगा। तो चलिए अब ले चलते हैं आपको बिल्कुल कहाँ पे। देखिए ये दो गैप है ना, ये हमारा सिलेंडर है, आप देख सकते हैं। और इसी गैप में हमको यानी कि नीचे की ओर डाउन करना है, तो इसी गैप में हमारा इसी दोनों सिलेंडर से ही पूरा जो ये अभी 36 टन जो है ये पूरा वेट इसी के क्रेन हैंगिंग इसी में करके रखेगा। तो चलिए आपको बताते हैं कि अभी क्या करना है। तो सबसे पहले आपको सिलेंडर डाउन करना पड़ेगा और सिलेंडर डाउन करने के लिए आप देख लीजिए यहाँ पे सामने ये वाला जो बटन है, ये वाला ये वाला बटन को आपको दबा के रखना पड़ेगा। इस तरह से जब आप दबाएंगे तो आप देख लीजिए जो सिलेंडर है आपका ये नीचे आने लगा। तो आप सेंटर मिला के आपको देखना पड़ेगा और उसी गैप में आपको डालना पड़ेगा। देखिए नीचे बिल्कुल इस तरह से पहले आपको सिलेंडर डाउन करना पड़ेगा काउंटरवेट लगाने के लिए। इस तरह से पूरा जब आपका सिलेंडर डाउन हो जाएगा उसके बाद से आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ से देखिए इसको स्विंग करना पड़ेगा। आपको स्विंग करके उसको जो गैप है उस गैप में आपको फंसाना पड़ेगा। इस तरह से देखिए स्विंग करेंगे आप, इस तरह से स्विंग करेंगे तो यहाँ पे इस तरह से आके इस तरह से आपको किनारे की ओर ले आना पड़ेगा। तो दोनों साइड में देखिए ये फंस गया, यानी कि ये गैप के अंदर चला गया चला गया। अब क्या करना पड़ेगा आपको, अब सिलेंडर अप करना पड़ेगा। तो आप यहाँ से इस तरह से अब आप सिलेंडर अप कर सकते हैं। देखिए इस तरह से आप अप कीजिएगा, उसको कंटिन्यू प्रेस करके रखिएगा। तो यहाँ से देखिए आप नीचे से भी देख सकते हैं, इसको कंटिन्यू प्रेस करने के बाद में ये क्या होगा कि बिल्कुल ऊपर की ओर जाने लगेगा, यानी कि क्रेन पे जो लोड था अभी देख लीजिए यहाँ से इस तरह से आप देख रहे होंगे कि धीरे धीरे ये गैप ख़त्म हो रहा है, यानी कि ये अपने अंदर हैंगिंग कर रहा है। तो देख लीजिए इस तरह से पूरा जो क्रेन पे रखा हुआ था सारा अब वो हैंगिंग हो जाएगा आपका ऊपर में, यानी कि जहाँ पे बेंच लगा हुआ होता है उसके पीछे जो है ये पूरा काउंटर वेट आप वहाँ से लटक जाएगा, यानी कि क्रेन को छोड़ देगा। तो इसके बाद से आप देख लीजिए ये पूरा अभी क्या है, ये जो रखे हुए थे आप जहाँ असेंबली किए थे पूरा छोड़ दिया। और ये देखिए पूरा काउंटरवेट अभी 50 टन का काउंटरवेट आपको लगा हुआ नज़र आ रहा है, जो हैंगिंग किया हुआ ये किनारे है। आप देख लीजिए हैंगिंग इस तरह से लटका के दोनों साइड पे जब आप 36 टन का काउंटरवेट लगाएं उसके बाद से ये पूरा काउंटरवेट आपका लगा हुआ है। देखिए ये हैंगिंग वाला काउंटरवेट है जो कि ये 7 टन इसका वेट है जो किनारे लगा हुआ है, ठीक है ना, जो आपको पहले बताए थे। तो इस तरह से आप इसको क्या करेंगे, ये पूरा हैंगिंग हो जाने के बाद में उसके बाद से आप देख लीजिए इसको आप स्विंग कर सकते हैं, इसको आप कहीं से भी इसको आप स्विंग कर सकते हैं। इस तरह से देखिए यहाँ से इस तरह से स्विंग करेंगे ना, इसको लेफ्ट या राइट आप कहीं से भी स्विंग कर सकते हैं। इसको इस तरह से स्विंग करके अब क्रेन से फ्री हो गया, यानी कि अब ये लटक गया, यानी कि हैंगिंग हो चुका है। अब आप काम कर, कर सकते हैं। तो देख लीजिए इसमें इस तरह से है। और देखिए यही गैप है ना, इसी गैप पे वो लटका हुआ था। देखिए ये गैप जो दिख रहा है इसी गैप में हमारा 7 टन का जो होता है दोनों साइड से, एक तरफ 7 टन का एक तरफ 7 टन का, यानी 14 टन का जो होता है 7-7 टन का हमको इसी गैप में घुसा के और लगाना होता है, यानी कि लटकाना होता है। तो उस तरह से लटक जाता है तो पूरा 50 टन का आपका काउंटर वेट जो है कंप्लीट हो जाएगा। और अभी जो है आपका 36 टन का काउंटर वेट है, आप देख लीजिए पूरा अब हैंगिंग हो चुका है। अब आप काम कर सकते हैं, आप अपना टेलीस्कोप निकाल सकते हैं, अपना बूम जो भी है जितना आपको चाहिए। इसमें तो टोटल 88 मीटर होता है, जो कि इसका बूम लेंथ है 88 मीटर होता है पूरा टोटल फुल अगर निकालेंगे तो। तो आप जितना आपको इच्छा है आप निकाल सकते हैं और काम कर सकते हैं। आप लोग हमेशा एक चीज़ याद दीजिएगा कि 45 डिग्री से ज़्यादा आप लोग कभी भी कहीं भी काम कर रहे हैं तो आप लोग डाउन मत मारिएगा। 45 आपके लिए सेव है, उससे ज़्यादा आप डाउन मत मारिएगा, नहीं तो परेशानी होगा, खतरे का घंटी है। इसलिए आप लोग हमेशा याद दीजिए, याद रखिएगा कि 45 डिग्री से ज़्यादा डाउन में आप लोग काम करने का कोशिश मत कीजिएगा। और हमेशा अपना रेडियस जो है और क्रेन का कैपेसिटी जो है उससे हमेशा कोशिश कीजिएगा कि आप लोग 1 से 1.5 टन हमेशा हाथ में रख के ही काम कीजिएगा। अगर आपका कैपेसिटी 5 टन उठाने का है तो आपको पूरा 5 टन नहीं उठाना है, ठीक है ना, उसमें से 3 टन 4 टन ही उठाना है।
आप कोशिश कीजिएगा कि 75% पे काम करें, परसेंटेज निकाल के आप लोग देख लीजिएगा और कोशिश कीजिएगा कि 75% पे ही काम करने का, वो आपके लिए सेफ़ है। तो कभी 80 कभी 85 हो जाता है तो कर सकते हैं, लेकिन कोशिश हमेशा आप लोगों का ये रहे कि 75% पे ही अगर आप लोग काम करेंगे तो बिल्कुल बहुत सेफ़ रहेगा। आप लोग अच्छे तरह से सेफ़ रह सकते हैं, आप भी सेफ़ रहेंगे, क्रेन भी सेफ़ रहेगा, जो आपके नीचे काम कर रहा है वो भी सेफ़ रहेगा, साइड वाले भी, और काम भी अच्छे से हो जाएगा। तो ये चीज़ को आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा कि कभी भी 45 डिग्री से नीचे नहीं जाइएगा और 75% से ज़्यादा काम करने का कोशिश मत कीजिएगा, वो बेटर रहेगा। लोग करने का तो 85 90 पे भी काम करते हैं, लेकिन वो सेफ़ नहीं है, अनसेफ है। कहीं भी अगर आप अच्छे कंपनी में जाएंगे, अच्छे जगह पे जाएंगे तो आपको उससे ज़्यादा अलाउड आपको करेगा ही नहीं, 75 से ज़्यादा नहीं करेगा और 45 डिग्री से ज़्यादा डाउन मारने का आपको अलाउड नहीं करेगा। तो यही सब बात को आप याद रख के और आसानी से कोई भी क्रेन का जो है काउंटरवेट लगाने का तरीका जो है बिल्कुल इसी तरह का होना चाहिए, तभी आप लोग हमेशा सेफ़ रहेंगे और क्रेन भी सेफ़ रहेगा।
तो हेलो एवरीवन, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को मेरी दी हुई जानकारी से संतुष्ट होंगे और आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो जितना से जितना हो सके शेयर करें और आप लोगों के मन में कोई ख्याल है तो आप लोग कमेंट से पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। मैं कोशिश करता हूं कि हर कमेंट का जवाब देने का। और चलिए फिर आप लोगों को इसी तरह का लेटेस्ट वीडियो मैं लेके आऊँगा और मिलते हैं फिर आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो सब्सक्राइब कर ले और लाइक शेयर और कमेंट जरूर करें। तो चलिए जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।